चैनल में हम आपका स्वागत करते हैं और इस बार हम आपको बताने जा रहे हैं चनधर शर्मा गुलेरी जी का जीवन परिचय तो चलिए शुरू करते हैं उनका परिचय चनधर शर्मा गुलेरी जी का जन सन 1883 में जैपुर में हुआ था वे अनेक भाषाओं के जानकार थे संस्कृत, पाली, गुजराती, राजस्थानी, पंजाबी, बांगला, मराठी के अलावा उन्हें लेटिन, फ्रेंच और अंग्रेजी भाषा का भी बहतर ग्यान था प्राचीन, इतिहास, और पुरातत्त विशे उन्हें बहुत प्रिय थे, भाषा विज्ञान में भी उनकी गहरी रुची थी उन्होंने सहित के कई विधाओं पर काम किया है, मूल रूप से वो कहानी कार के रूप में जाने जाते हैं उनकी तीन कहानिया ही उन्होंने लिखी हैं और उनमें से एक कहानी विश्विस्तर की कहानी मानी जाती है और वह कहानी है उसने कहा था उसके लाभा जो दो कहानिया है उनका सिर्षक है सुख में जीवन और बुद्धु का काटा हीरे का हीरा नाम कहानी उन्होंने उसने कहा था के अगले भाग के तोर पर लिखी थी उन्होंने केवल तीन ही कहानिया लिखी हैं निबंध साहित भी उन्होंने लिखा है और उसके शीर्शक हैं कच्छवा धरम, मारिस मोह कुठाओं और पुरानी हिंदी तथा महर्ची चेवन की का रामयन उनकी शोध परक रचनाएं हैं बीस वर्ष की उम्र के पहले ही उन्हें जैपुर के वेधशाला के जिर्नो धार तथा उससे संबंधि सोधकार के लिए गठित किये गए मंडल में चुन लिया गया था और कैप्टेन गैरेट के साथ मिलकर उन्होंने दा जैपुर आबजर्वेटरी एंड इट्स बिल्डर्स शीर्षक अंग्रेजी ग्रिंथ की रिचरा भी कर ली थी उन्होंने अनेक पत्रपत्रिगाओं का संबादन भी किया है जैसे समालोचक काशी की नागरी प्रचार्णी सभा के संबादक मंडल में भी उन्हें सामिल किया गया था उन्होंने विविन शिक्षा संस्थानों में अध्यापन कारी किया बनारस हिंदू विश्विद्याले में भी वे प्राच विद्या विभाग के प्रमुख पत्पर रहे अब हम जानते हैं उनकी भाषा शैली के बारे में गुलेरी जी की शैली मुख्षतय वार्तालाप की अंग्रेजी अर्वी फार्सी यादी के शब्द ही नहीं मुहावरे भी उनके लेखन में शामिल हैं वे अपने लेखन में उध्रण और उधारण बहुत देते हैं जिससे उनकी रचना को ठीक तरीके से समझा जा सकता है प्रोफिसर नौमवर से ने उनके बारे में कहा है गुलेरी जी हिंदी के शिर्प एक नया गद्य या नया शैली नहीं गड़ रहे थे बलकि वे वस्तुत एक नई चेतना का निर्मान भी कर रहे थे और यह नया गद्य नई चेतना का सरजनात्मत साधन है गुलेरी जी को कई प्रकार के सम्मान भी मिले उन्हें इतिहास दिवाकर की उपाधी से सम्मानित किया गया था सन 1922 में उनकी मृत्यू हो गई तो यह था चंधर शर्मा गुलेरी जीता जीवन परिशे आपसे अन्रोध है कि क्रेपैसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए सबस्क्राइब कीजिए अगर आपके मन में कोई प्रश्ण हो तो उसे हमारे कमेंट बॉक्स में डालिए हम उसका उत्तर अवश्च्छ देंगे आपका बहुत बहुत धेन्यवाद